Yo what's up guys, कैसे आप सभी लोग? Welcome back to another game play video. तो गाइस आज हम लोग एक ऐसा गेम खेलने जा रहे हैं जिसमें हमें बहुत ज्यादा destruction करना है। सबसे पहले मैं एक चीज आप लोग को क्लियर कर देता हूं कि ये गेम ना ही जीटीए है ना ही minecraft है, ये उन दोनों के बीच का मिक्सचर है। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि भाई ये कौन सा नया गेम आ गया, क्या ये जीटीए क्राफ्ट है? <laughs> ऐसा नहीं है, इस गेम का नाम है teardown. तो बिना किसी देरी के हम लोग जल्दी से गेम को स्टार्ट करते हैं। बट हाँ, आप लोग यार Subscribe नहीं कर रहे हो, इतना प्यारा सा बटन है, जल्दी से इसे जाओ और ठोक दो। वैसे तो इस गेम में बहुत सारे मैप्स हैं जिसमें हम destruction कर सकते हैं, बट दो मैप मुझे मिले, एक में GTA5 Franklin house और सेकंड में minecraft कासल। तो आज हम लोग इन दोनों को डिस्ट्रॉय करने वाले हैं। Let's go. Alright guys, तो ये हम लोग आ चुके हैं फ्रैंकलिन के बड़े से gta5 वाले लग्जरी मेंशन में, और आज इसी को हम लोग तोड़ने जा रहे हैं। और एक बार ध्यान से देखो, वहां पीछे लॉस सैंटोस की बिल्डिंग्स नजर आ रही है, बाकी बाहर फ्रैंकलिन की मस्त कार भी है, पीछे गैराज भी है। बट एक ना एक काम करते हैं, पहले ना गाड़ी का राउंड मार के आते हैं, फिर पहले पूरे घर का टूर करेंगे कि आखिरकार फ्रैंकलिन का घर इस गेम में कैसा दिखता है। बाकी हाँ यार, गाड़ी बिल्कुल एकदम रियल फील दिला रही है, दिला दिला रही है चलने में, और इसमें एकदम ड्रिफ्ट वगैरह भी हम लोग मार सकते हैं। मैं कह रहा हूं ना, ये क्वालिटी बस minecraft वाली है, बट इसमें ग्राफिक्स और इसकी थोड़ी फिजिक्स बिल्कुल जीटीए वाली होने वाली है। और इतना तो जीटीए में भी नहीं होता। अपनी गाड़ी टूटी है और नीचे की जो सड़क है ना वो भी थोड़ी सी टूट गई है, वहां पर आप ध्यान से देखो, और गाड़ी बेचारी आगे से पिचक गई है। आज इस गाड़ी को पहले तोड़ेंगे, फिर फ्रैंकलिन का घर पूरा अच्छे से तोड़ा जाएगा। बाकी ओ नहीं यार, सच्ची में इसमें destruction कितने मस्त लेवल का हो रहा है भाई। मेरी गाड़ी ना अटक चुकी है अभी यहां पर, मैंने इधर लाके ठोकी, ये शटर मीन्स गैराज का डोर तो टूटा ही टूटा, वॉल भी। रुक जाओ, मैं इसे और तोड़ सकता हूँ, शायद से मेरा हथौड़ा कमजोर है, पता नहीं। बाकी ये गाड़ी पूरी लोहे वाली आवाज आ रही है। रुक जाओ, मैं गाड़ी को पीछे करता हूँ। गाड़ी अभी बुरी तरह ना इसमें अटक चुकी है, इसे कोई नहीं पीछे कर सकता। निकलते रहे। गाड़ी का शीशा टूट गया भाई। नहीं मतलब इसमें हैरान होने वाली चीज नहीं है, ऐसा लग रहा है minecraft खेल रहा हूं मैं, और अब मैंने मारा शीशा टूट गया गाड़ी का। बाकी यहाँ पर एक गेट है, शायद मैं इसे खोल सकता, gta5 में ये गेट नहीं खुलता, बट हाँ इसमें खुल गया। बाहर खुल तू, ये पड़ोसियों का घर है, तुम्हारा घर भी तोड़ेंगे बट अभी नहीं, बाद में। यहाँ पर एक छोटा सा पौधा रखा है, तोड़ते हैं। नीचे है ना अमेजिंग यार, ये पूरी की पूरी लकड़ी ऐसे टूट के गिरी है ना, मतलब क्या मजा आ रहा है भाई। अभी तो मेरे पास इस गेम में ऐसे ऐसे वेपन्स है जिससे हम लोग destruction करेंगे तो पता नहीं कितना ज्यादा मजा आने वाला है। बाकी अपनी कार थोड़ी सी टेढ़ी हुई है बट अभी भी नहीं, निकल तेरी ऐसे निकल, इसको चलाना नहीं है, टायर फोड़ दूंगा मैं इसका। भाई ये गाड़ी थोड़ी सी तो मजबूत है, इतनी आसानी से टूटेगी नहीं। खैर बाहर कुछ डस्टबिन है प्लास्टिक के, <laughs> अपने हैमर से ही मैंने डस्टबिन तोड़ डाले। गेट खोलते कुछ टूटा घर के अंदर, वेट मुझे देखना है। ओ नहीं, मैंने जल्दबाजी में गेट खोला और यहाँ पर एक टेबल रखी हुई थी कांच की, वो टूट गई है। हम लोग फ्रैंकलिन के घर में आ चुके हैं, ये वही वाले सोफे हैं जहाँ पे फ्रैंकलिन बैठता है, पर सब तोड़ दूंगा आज मैं, सब कुछ चलती रही ऐसी की तैसी, लाइट वाइट सब फोड़ देंगे हम लोग यहाँ पर जितना भी है, पर इससे नहीं, कुछ तगड़े वेपन से। ये सोफा है फ्रैंकलिन का, ये टीवी है फ्रैंकलिन का, ये भी, इसको मैं तोड़ के नीचे कैसे गिराऊं? वेट भाई, स्क्रीन एक एक करके टूटी और फाइनली पूरा टीवी नीचे आके गिर चुका है। और जो भी लोहे की चीज़ है ना, वो मैं अपने इस नॉर्मल से हैमर से नहीं तोड़ पा रहा हूँ। ये फ्रैंकलिन का पूरा का पूरा किचन है जिसे हम लोग आज पूरा तोड़ के जाने वाले हैं। ये उसका सोफा है। खैर नीचे चलते हैं, नीचे वाला फ्लोर इस गेम में बना है या फिर भाई सब कुछ बना हुआ है। मेरे को ऐसा लग रहा है कि मैं minecraft में फ्रैंकलिन के घर पे आ गया हूँ। <laughs> भाई ये वाला फ्रैंकलिन का रूम है, इसे हम लोग खोलते हैं और ये हम लोग आ चुके हैं फ्रैंकलिन के रूम में। ये रहा उसका बेड, यहाँ पर पेंटिंग्स लगी हुई है, यहाँ मिरर लगा है और अंदर है उसका पूरा वार्डरोब। तो टाइम आ चुका है असली तबाही करने का। तो हम लोग एक यार एक एक चीज ऐसे गिर रही है ना, ये देखो मैंने इस पे मारा और टी शर्ट्स वगैरह भी ऊपर से कैसे हिलने लग गए है, ऐसे लग रहा है सच्ची में टी शर्ट्स लटकी हुई है। और लेती रही ऐसे की तैसी। स्विमिंग पूल बाहर एकदम मस्त इसने गार्डन बना रखा है। वैसे वो स्विमिंग पूल नहीं था, स्विमिंग पूल ये है, वो बाथ टब था। Let's go swimming. ओ वाह, पानी भी काफी ज्यादा रियल लग रहा है। गाइस मुझे ना सच्ची में समझ नहीं आ रहा है कि मैं minecraft खेल रहा हूँ या फिर gta5। आप लोग को क्या लग रहा है मुझे कमेंट्स में जाके जरूर बताओ। वैसे तो हम लोग teardown खेल रहे हैं, बट हाँ फिर भी कौन सी फील की तरफ ये ज्यादा जा रहे हैं। देखो ऐसे लाइट्स वगैरह, स्काई और क्वालिटी तो gta5 वाली है, बट ये सब जो टूट रहा है ना, ये थोड़ा सा minecraft वाली फील दिला रहा है। खैर अभी इस हैमर से तो बहुत दम लगा लिया, इससे अगर मैं इस घर को तोड़ूंगा तो पता नहीं कितना टाइम लगने वाला है। कुछ बढ़िया वेपन्स निकालते हैं। मेरे पास यहाँ पर एक स्प्रे है जिससे मैं कहीं पर भी एकदम मस्त पेंट कर सकता हूँ। बाय चांस अगर कहीं आग लग जाती है तो मैं इस फायर एक्सटिंग्विशर से उसे बुझा भी सकता हूँ। मेरे पास एक ये वाली गन भी है, बट मुझे इसका यूज नहीं पता। एक बारी हम लोग इसको यहाँ पे ट्राई करके देखते हैं, कुछ हुआ। वो भाई ये सच्ची में डेंजरस है। एक ये मधुमक्खी वाला गन भी है इसका, लेकिन मुझे यूज नहीं पता, पता नहीं क्या निकल के गया इसमें से, कुछ समझ नहीं आ रहा। और इसी के साथ मेरे पास एक लेजर कटर है जिससे हम लोग लेजर को मार के किसी भी चीज को एकदम मस्त तरीके से कट कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर मुझे चेयर कट करनी है, मुझे ये मारना है, कट जाएगी।
और मेरे पास है एक फ्लेम थ्रोअर जिससे हम लोग कहीं पर भी आग लगा सकते हैं। मैं इस लकड़ी को जला के देखता हूँ यहाँ पर क्या ये जलती है। वेट, इसने सच्ची में आग पकड़ ली, वो भी बहुत तेज। मुझे इसे बुझाना चाहिए। हाँ बुझा देते यार, एक ही बार में डिस्ट्रॉय करेंगे अच्छे से। रुक जाओ, सब्र करो। और फायर एक्सटिंग्विशर भी एकदम मस्त काम कर रहा है। और हाँ, फ्लेम थ्रोअर हो गई, अपने पास एक मिनी गन है जिसमें से धड़ाधड़ गोलियां चलने वाली है। मुझे बताने की जरूरत नहीं है, बट फिर भी दिखा देते हैं। ए ओ भाई, वहां पर हाल देखो, सारे के सारे शीशे टूट गए। अगर इस गन से मैं घर को तोड़ूंगा ना तो घर दो मिनट में ना एकदम पूरा छतरी बन जाएगा भाई, कसम से। क्या ही डेंजरस है भाई ये। वेट, इसको थोड़ी देर चला के रखते हैं एक जगह पे। और ये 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 पूरी वॉल काट दी भाई। ये देखो फ्रैंकलिन के घर का क्या हाल हो चुका है भाई, पता ही नहीं चल रहा है घर था। अब ये तो हो गया, इसी के साथ साथ हमारे पास है एक आरपीजी, तो क्यों ना इस आरपीजी को हम लोग यहीं पे ट्राई करें। Three two one let's go. भाई ये चीज तो gta5 में भी नहीं होती। घर कितने अच्छे तरीके से टूट के गिरा है। वेट, मुझे इसे रीलोड करना है और एक बारी और चलाना है। भाई एक एक करके पूरा का पूरा फ्लोर ऊपर से नीचे आ गया है। फुल रियल destruction हो रहा है। और हल्की फुल्की चिंगारी से ना गाइस देखो यहाँ पर आग भी लगी है। मैं नहीं बुझाने वाला, मैं बिल्कुल नहीं बुझाऊंगा। मैं तो चाहता हूं ये घर टूटे, वो भी एकदम जड़ से। वो भाई मैं, मैं जा रहा हूं, मेरे ऊपर मत गिर जाना भाई, मैं दूर से तोड़ने वाला हूं अभी इस घर को। सामने वाले पिलर पे मारते हैं गाइस, पूरा एकदम मस्त तरीके से गिर के नी-, ओ मेरी हेल्थ भी है। अगर, अगर ये मेरे पास फूटा तो हो सकता है मैं भी मर जाऊं, तो मुझे ध्यान रखना होगा अपना भाई। मुझे, मुझे नहीं मरना यार इसका घर तोड़ते हुए। थोड़ा दूर चल के चलाते हैं और सीधा इस बारी मैं कमरे के अंदर फायर करूंगा। भाई सही बताऊं तो सबसे ज्यादा मजा destruction का अगर आ रहा है तो वो आरपीजी से आ रहा है। भाई अंदर से घर पूरा चूरम चूर हो गया है मेरे हिसाब से तो। एक बारी मैं आप लोग को इस टूटे हुए घर का टूर अंदर से करवा देता हूँ। भाई सही में एक एक चीज ना जल के नीचे गिर रही है, पूरे में आग लग चुकी है और कुछ पता नहीं है ये आग कब में बढ़ती चले जाए। यहाँ पर इतना ज़्यादा धुआं हो गया ना, कुछ भी सही से नज़र नहीं आ रहा है। बाकी एक मैं निकालता हूँ आरपीजी को और ना घर के बाहर से चलाते हैं। वेट, यहाँ से नहीं, पहले मुझे गेट, गेट खोलना क्यों है? वेट, गेट भी हम लोग तोड़ देंगे। निकल तेरी, ऊपर से भी तोड़ो। अब हम लोग आराम से बाहर आ जाएंगे। अभी इसका घर ना इस साइड से बिल्कुल ओके है, लग ही नहीं रहा कि यार जैसे हम लोग इस घर को तोड़ने आए हैं। तो क्यों ना एक आरपीजी फ्रंट में बजा दी जाए, ज्यादा destruction नहीं हुआ, मजा नहीं आया। एक मजा चाहिए होता है ना, वो नहीं आया। यहां पे देते हैं। ओह भाई अभी इसका घर मस्त तरीके से समझ लो टूट चुका है, पूरा खत्म। ले तेरी गया, फ्रंट से भी तो बैक से भी। इधर एक गाड़ी थी, गाड़ी भी फोड़ देते हैं। नाइस। ओ ओ वेट वेट, गाड़ी जिस तरीके से टूटी है ना, एक तो धुआं इतना कुछ ना, ये देखो गाड़ी के अलग अलग टुकड़े हो गए हैं भाई। और अभी हम लोग गाड़ी में बैठ सकते हैं? नहीं नहीं बैठ सकते, गाड़ी गई शायद से मेरे हिसाब से तो। ओ गिर रहा है, गिर रहा है, गिर जा गिर जा। एक आरपीजी कमरे के एकदम सेंटर में बजा देनी चाहिए। ऊपर की छत भी टूट के नीचे आ गई। अब तो इसका घर गया पूरा का पूरा। मेरे पास बस आरपीजी की एक ये लास्ट बुलेट बची है। टाइम आ चुका है इसको भी मारने का। Let's go. भाई यहां पर इतना destruction हो चुका है कि मेरा गेम लैग करने लग गया। मेरा गेम अभी ऐसे रो रो के चल रहे हैं ना भाई, आप लोग खुद ही देख पा रहे हो। इतना ज्यादा destruction हो चुका है कि इस गेम को भी हैंडल करने में प्रॉब्लम हो रही है। अब फटाफट से एक काम करते हैं, मेरे पास ना एक काउंटर स्ट्राइक का सी फोर बॉम्ब है, उसको हम लोग अलग अलग जगह पे ना प्लांट कर देते हैं और फिर इसे भी जब blast करेंगे तो शायद मेरा गेम क्रैश ही हो जाएगा भाई। मुझे कोई आइडिया नहीं है, बट मैं करने वाला हूं। इस वाली वॉल पे लगाएंगे एक बम, ये बिल्कुल सही सलामत थी। वेट गाइस, मुझे लग रहा था घर का एक एक कोना टूट गया है, बट ये किचन ठीक कैसे है? यहाँ पे भी बॉम्ब लगेगा। गाइस रेडी हो जाओ क्योंकि गेम क्रैश होने वाला है। मैंने इस घर में बहुत सारे सी फोर बॉम्ब प्लांट कर दिए हैं। मेरे एक बटन दबाते ही वो सारे blast होंगे और मुझे कोई आइडिया नहीं है क्या होने वाला है। Three two one let's go. Oh wait, destruction सही से नहीं दिखा, बट अच्छी बात है गेम भी नहीं क्रैश हुआ। लेकिन जो जो जगह बची हुई थी ना वो ऑलमोस्ट सारी की सारी टूट गई है और मुझे नहीं लगता इससे ज्यादा डिस्ट्रॉय करना चाहिए इस घर को, पूरा खत्म हो गया भाई ये। गाइस हम लोग ना एक्सप्लोजन का साइज भी बढ़ा सकते हैं। लास्ट टाइम जो मैंने बॉम्ब प्लांट करे थे ना, उस टाइम एक्सप्लोजन का साइज बहुत ज्यादा छोटा था। ओह वेट भाई साहब, एक्सप्लोजन साइज बढ़ाते ही ये क्या हो गया, सब गया। मुझे मालूम है कि अभी ये घर बहुत बुरी तरह टूट चुका है, बट ये जो थोड़ी बहुत दीवारें बची है, क्यों ना इसको भी फोड़ दे। मेरे हिसाब से अब इस घर में कुछ भी नहीं बचा। चलो बारी है minecraft कासल की। ऑल राइट गाइस, तो ये हम लोग आ चुके हैं minecraft के कासल में, जिसे आज हम लोग तोड़ने जा रहे हैं। फटाफट से ना ऊपर चल के पहले इसे एक्सप्लोर करते हैं और हट तेरी ऐसी की तैसी। यहाँ पर इतना ज्यादा ऊंचा बना रखा है कि मैं कूद के चढ़ भी नहीं पा रहा हूँ। थोड़ा सा और तोड़ेंगे, अभी थोड़ा सा बेटर है, बिल्कुल सीढ़ी वाली फील आ चुकी है। अब बस मुझे ऊपर जाने के लिए ना जंप भी नहीं मारनी, मैं नॉर्मली आ जाऊंगा भागता हुआ। बाकी यहाँ पर टॉर्चेस देखो, क्या मैं ऐसे तोड़, भाई टॉर्च ऐसे टूट के गिर रही है ना, मतलब एकदम <laughs> ये भी काफी मस्त है। बाकी ये जो कासल है ना, ये काफी ज्यादा बढ़िया सा है। यहाँ पे जो पत्थर है, क्या मैं अपने हैमर से मैं इसे बिल्कुल नहीं तोड़ सकता क्योंकि ये काफी ज्यादा मजबूत है, बिल्कुल भी नहीं तोड़ पा रहा। बट नीचे की जो घास है और ये जो पाथ वाली डर्ट है मैं इसको तोड़ पा रहा हूँ। ग्रास भी मैं तोड़ सकता हूँ, यहाँ पर लीव्स है ये भी मैं तोड़ सकता हूँ, बट ये जो स्टोन ब्रिक्स है ना मैं इसे नहीं तोड़ पा रहा। बाकी टॉर्च को तोड़ने का ना एक अलग ही मजा, दो तीन पार्ट्स में अगर वो नीचे गिरती है, ये टूट जाना चाहिए भाई, लकड़ी टूटनी चाहिए। नाइस, लकड़ी टूट रही है। बाकी ए-, एक बार ही हम लोग अंदर चलते हैं। यहाँ पर ये गेट खुल क्यों नहीं रहा है? शायद अंदर, ओ वाओ, अंदर को खुल रहा है ये, बट खोलना किसको है? हम लोग इसे तोड़ के अंदर जाने वाले हैं, ठीक है ना। अभी हम लोग अंदर आ चुके हैं। यहाँ पर एक फर्नेस है, एक, एक क्राफ्टिंग टेबल है जो कि मेरे से काफी ज्यादा बड़ी मेरे को लग रही है। ये चेस्ट है जिसका डब्बा, जिसका डब्बा हम लोग खोल सकते हैं। वेट, मैंने इसके डब्बे को खोल दिया, मेरे चेस्ट नीचे, चेस्ट गिर गई यार। रुक जाओ, मुझे इसे उठाना पड़ेगा वापस। इसको उठा के इधर रखते हैं। इसमें से काफी सारा सामान भी इधर आके गिर चुका है। ये देखो, ये कुछ गोल्डन इंगेट्स हैं और आयरन इंगेट्स हैं जो कि यार नीचे आके गिर गए हैं। मैं इस पूरी चेस्ट को ना पलट के इसमें से सारा सामान ना बाहर निकालता हूँ। चल अब तू निकल, सामान हमें क्योंकि मिल चुका है। इसको तोड़ो, था तेरी ऐसे की तैसे, निकल यहाँ से पूरी की पूरी, इसको साइड करो, निकल। वो ये तो पूरी टूट गई, वहां जाके रुको। आ, ले, वाह भाई कितनी ज़्यादा सही लग रही है। हाँ, इस चेस्ट में बहुत सारा सामान था। एक एक्स है, यहाँ पर एक अपनी शवल है, कुछ आयरन इंगेट्स हैं और कुछ गोल्डन इंगेट्स हैं और, और, और क्या है, एक पिकेक्स है यहाँ पर आयरन की, और कुछ डायमंड्स भी हैं। वाह, वैसे वो सब तो ठीक है, पर ये क्या है मुझे कमेंट में जाके जरूर बताओ। minecraft का आइटम, अरे ये चेस्ट का टुकड़ा है, ये चेस्ट का टुकड़ा है। वही मैं सोचूं ये कौन सी चीज़ आ गई। बाकी ये सब हम लोग तोड़ते हैं। ऊपर कुछ सीढ़ियाँ गई हुई है, क्या मैं ऊपर जा सक, सीढ़ियों पे जाना था मुझे, उसे तोड़ना नहीं था। छोड़ो अभी मुझे कहीं नहीं जाना, मुझे बस यहाँ से बाहर निकलना है। और एक बारी पीछे वाली साइड पे घूम के आते हैं। बट उससे पहले ये देखो यहाँ पर एक गेट है, इस गेट को हम लोग अंदर को खोलते हैं। ओ यहाँ पर तो मस्त टनल बना रखी है इधर से उधर जाने के लिए। और ये रही सीढ़ियाँ जिससे हम लोग ऊपर जा सकते हैं कुछ इस तरीके से जंप मार के। ऑल राइट गाइस, तो ये मैं टावर के टॉप फ्लोर पर आ चुका हूँ और यहाँ से क्या ही व्यू मिल रहा है भाई इस पूरे के पूरे कासल का। ऑल राइट गाइस, तो minecraft का कासल मैंने आप लोग को पूरा का पूरा एक्सप्लोर करा दिया। अब बारी है इसको शुरू से एकदम सही तरीके से तोड़ने की। बट वेट, लेफ्ट साइड में तो एक मस्त ट्री है, एक बारी चल के ना इसे भी तोड़ के देखते हैं कि आखिरकार टूटने के बाद इसका क्या हाल होने वाला है। मेरे को मेनली देखना है ये गिरता किस तरीके से, क्योंकि इस गेम की फिजिक्स काफी ज्यादा रियल है। खैर गिरा तो एकदम सही तरीके से है, बट ये पत्तियां क्यों नहीं टूटी, ये कुछ ज्यादा मजबूत हो रही है। खैर छोड़ो, अभी तो मुझे बस ये कासल डिस्ट्रॉय करना है। मैंने लास्ट टाइम ना सी फोर बॉम्ब तो बहुत सारे blast करे थे, बट मेरे को पता नहीं चल पाया था आखिर कि कितने ज़्यादा डेंजरस है वो। तो एक काम करते हैं, दोबारा से एक सी फोर बॉम्ब को यहाँ पर लगा कर देखते हैं, क्योंकि ये जो वॉल है ना इस कासल की, ये भी बहुत ज़्यादा मजबूत है। तो मुझे सबसे पहले इस पर टेस्ट करना है। Three two one let's go. भाई वेट, मुझे ही नहीं पता था कि सी फोर बॉम्ब इतना ज़्यादा डेंजरस होगा। भाई ऑनेस्टली बता रहा हूँ, ये वॉल बहुत ज़्यादा मजबूत है, बट इसने ज़्यादा कुछ नहीं उखाड़ा यार, ऊपर का कुछ भी नहीं गिरा है। बट ठीक है यार, पता नहीं कम destruction हुआ है ज़्यादा हुआ है। आवाज़ तो बड़ी डेंजरस सी आई थी और देखने में भी डेंजरस लगा, बट ज़्यादा कुछ टूटा नहीं है। एक बम और blast करते हैं, इस बारी मानना पड़ेगा पूरी की पूरी वॉल ऊपर से नीचे आके गिर चुकी है। मेरे पास ना एक ये वाली गन भी है, मुझे पता करना है आखिर ये किस काम की है, क्योंकि लास्ट टाइम मैंने इसे डिस्ट्रॉय करा था बट बहुत हल्का। ओ वेट, ये तो एक अलग ही चीज है भाई, ये गन उठा के ही फेंक देती है किसी भी चीज को। नाइस, एक बार हम लोग इसे यहां पर फोड़ के देखते हैं। ओ भाई, मतलब कि एक बहुत तगड़ी फोर्स डालती है उस चीज पे, और सामान देख रहे हो कहां से कहां उड़ के आ रहा है। तो थोड़ा सा blast वाली चीज भी हो रही है। मैं एक काम करता हूँ, इस घर में ना थोड़ी सी आग लगाते हैं, क्योंकि ये घर पूरा लकड़ी का है और अगर यहाँ पर मैं आग लगाऊंगा तो शायद इतनी सी आग से ये बिल्डिंग पूरी की पूरी जल जाएगी। तो एकदम मेन जगह पे आग लग चुकी है और मुझे देखना है आखिर क्या होने वाला है। इस पूरे ग्राउंड फ्लोर पे आग लगाते हैं, रुक जाओ, यहाँ से लेकर हम लोग आग पूरी चारों तरफ लगाने वाले हैं और फिर देखते हैं 10 से 20 सेकंड में आखिर इस बिल्डिंग की हालत क्या होती है। क्या ये पूरी जलेगी या फिर नीचे नीचे का ही एरिया जल के रह जाएगा। वैसे यार देखो, असलियत में तो पूरी जलनी चाहिए और ये पूरी जल भी रही है भाई। वेट, एक बार ही आप लोग ध्यान से देखो, ऐसा लग रहा है जैसे सच्ची में किसी घर में आ गई, पूरी रियल वाली फील आ रही है भाई इसमें फ्लेम की। चारों तरफ से मैं इस घर को जला दूंगा, कोई भी एरिया नहीं बचेगा। गाइस अभी ना फुल अच्छे से आग लग चुकी है, मेरे हिसाब से अभी कोई भी एरिया नहीं रहने वाला। इधर एक गेट था लकड़ी का, उसमें भी आग लगा दी, बट वो तो बहुत जल्दी जल जाएगा। ये पूरी बिल्डिंग गई समझ लो, दो सेकंड बाद ये पूरी जल जाएगी। गाइस अभी ना मैंने इस बिल्डिंग के ऊपर वाले पार्ट को 360 पूरा का पूरा लेजर से कट कर दिया है। अब बारी है इस बिल्डिंग को यहां से उड़ा के फेंकने की। मुझे कोई आइडिया नहीं है कि ये बिल्डिंग उड़ के जाएगी या फिर नहीं। पूरा जलता हुआ घर उठा के फेंक दिया भाई। वेट, ये सच्ची में बहुत ज्यादा डेंजरस है। चेस्ट कैसे बच गई, रुक जाओ, तू भी निकल यहाँ से भाई। सारा का सारा सामान इसमें से बाहर आ चुका है। ये काफी सही है, पहले किसी भी चीज को ना पूरा तोड़ दो, उसके बाद उसे उठा के फेंक दो। बाकी यहाँ इस तरीके से डिस्ट्रॉय करूंगा, बहुत ज्यादा टाइम जाएगा। एक काम करता हूँ, मेरे पास बहुत सारे सी फोर है, हर एक वॉल पे ना बहुत ज्यादा ज्यादा लगा देते हैं और एक ही बार में blast करके सारा खेल खत्म करते हैं। मुझे मालूम है कि इस blast के बाद मेरा गेम बहुत तगड़ा लैग होगा, बट मुझे ये भी मालूम है कि इस blast के बाद इस कासल में कुछ भी नहीं बचने वाला, बस इसके टुकड़े होंगे जो कि टूट टूट के नीचे गिरे होंगे। Let's go, चारों तरफ भर के बॉम्ब प्लांट कर दिया है। अब एक ना आरपीजी का शॉट वैसे मेरा मन है चलाने का, तो चला देते हैं उसे थोड़ा बहुत। ओ वाओ, क्या मस्त तरीके से टूट के गिरा ट्री। मुझे लग रहा था फिजिक्स रियल नहीं है, बट है भाई। इसकी पत्तियां रह गई। तारीफ करने लगता हूँ तो खुद ही बेइज्जती करवा लेते। एक ट्री और है, इसको तोड़ के देख लेते हैं। ओ नहीं, मजा तो है भाई। खैर बॉम्ब्स आप लोग देख पा रहे हो यहाँ पर कितने ज्यादा लगे हैं, तो अब उसे डिस्ट्रॉय करना है और कुछ नहीं करना। बस थोड़ा सा मैं दूर चल लेता हूँ। इधर बेडरॉक है, यहीं पर रहते हैं। थ्री टू वन, शायद से कुछ दिखेगा नहीं क्योंकि लैग बहुत तगड़ा होने वाला है। Let's go. Game freeze, बहुत कुछ दिखेगा बट लैग में अभी कुछ नहीं पता चल रहा क्या हुआ। गेम क्रैश, लगता है कुछ ज़्यादा ही बॉम्ब्स मैंने प्लान कर दिए थे। बट हाँ गाइस, आज के इस वाली वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगी हो तो फटाफट से इस वीडियो को जाके लाइक कर देना। और अगर आप कुछ और भी चीज़ का destruction चाहते हो, फॉर एग्जांपल बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स और बड़ी बड़ी सिटी, कुछ भी इस गेम में सब कुछ है, आपको बस कमेंट में बताना है। तो ओके गाइस, जाओ बताओ मेरे को। और हाँ, चैनल पे नहीं हो तो चैनल को Subscribe कर देना। बाकी यहाँ Instagram पे भी फॉलो कर सकते हो, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। तो ओके गाइस, आज के इस वाली वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।